नमस्कार, NewsClick में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आप देख रहे हैं हमारा बहुत ही खास कार्यक्रम इतिहास के पन्ने मेरी नज़र से। हिंदुस्तान के इतिहास में 6 दिसंबर दो कारणों से महत्वपूर्ण है। सबसे पहले 65 वर्ष पहले 1956 में बाबा साहेब डॉक्टर बी आर आंबेडकर की मृत्यु हुई थी। उसके पश्चात 1992 को अयोध्या में बाबरी मस्जिद का ध्वंस किया गया था, या यूँ समझिए उस ढांचे की लिटरल मृत्यु हुई थी। It is not only the living who have life and death. Even monuments, especially the disputed ones, have a life and death. They are also pre and afterlives of monuments. babri masjid के मामले में प्री लाइफ घटनाएँ वह हैं जो अयोध्या में 1526 के पहले हुआ। माना जाता है ये वो वक्त है जब मस्जिद का निर्माण किया गया था। बाबरी मस्जिद की आफ्टर लाइफ कॉन्स्पिक्यूअस है। फिगरेटिवली शून्य हो जाने के बावजूद मस्जिद का प्रेजेंस हर डिबेट में महसूस किया जा सकता है। Both these events on the 6th of December, distanced by 36 years, are observed by different groups in polarly opposite ways. 1956 के इवेंट को देश के सामाजिक न्याय के प्रोपोनेंट्स महापरिनिर्वाण दिवस के रूप में हर्ष और उल्लास के साथ हर साल मनाते हैं। बौद्ध धर्म में परिनिर्वाण उसी व्यक्ति को प्राप्त होता है जो जीवन काल में ही निर्वाण प्राप्त कर चुका होता है। दिसंबर 6, 1956, that was the day when Doctor B R Ambedkar passed away. Besides his pivotal role in framing India's constitution, he was a champion of the socially deprived and women and labor. उनकी पुण्यतिथि एक उत्सव है क्योंकि उन्होंने समानता, स्वतंत्रता, लोकतंत्र और सामाजिक न्याय की लड़ाई लड़ी थी। The 6th of December in 92 is celebrated for completely different reasons to mark retrograde victory. दक्षिणपंथी हिंदू सांप्रदायिक ताकतें उस दिन को shaurya divas के रूप में मनाते हैं।
उनके अनुसार बाबरी मस्जिद का विध्वंस इतिहास में मुसलमानों द्वारा हिंदुओं पर किए गए अपमान का बदला इसका लेने का एक तरीका था। ये एक विडंबना है। अलग-अलग दो एनिवर्सरीज एक ही दिन पड़ती हैं, लेकिन दूसरी घटना ने पहली को नकार दिया और understand it this way, completely undermined the reason for celebrating Doctor Ambedkar's life and his passing. In 2021, India completed 35 years since the Babri Masjid was mischievously thrown open to Hindu devotees by a judicial order on the 1st of February 1986. मैं उस समय मिड ट्वेंटीज में था, इस साल 60 का हो गया। इन 35 सालों में भारत पहचान से परे बदल गया, बियॉन्ड रिकग्निशन। ये बदलाव लेकिन संकीर्णता, सेक्टेरियनिज्म की दिशा में है। इन 35 वर्षों में धर्म भारत की नीति और राजनीति का केंद्र बिंदु बन गया है। धर्म हम सबके सोशल आइडेंटिटी का प्राइमरी बेसिस बन गया है। इन पिछले 35 वर्षों के दौरान आज के 65% भारतीय लगभग उनका जन्म इस 35 सालों में हुआ था। उन्होंने लगातार उस विवादित मस्जिद मंदिर को लेकर तीखी, कभी-कभी हिंसक कॉन्फ्लिक्ट देखी है। कभी उसको लेके कोई एडजस्टमेंट या फिर कोऑर्डिनेटेड तरीके से रहने का पीरियड नहीं देखा है। अगले साल विध्वंस के 30 साल हो जाएँगे। For the last 29 years there has been no Babri Masjid, yet it occupies primary space in Indian socio-political discourse. आज जब अयोध्या में ram mandir का निर्माण हो रहा है तो कोई बाबरी मस्जिद का जिक्र नहीं करता है। यहां तक जो अयोध्या के पास सुप्रीम कोर्ट के आदेश अनुसार जो जमीन पर मस्जिद बनेगी उसका नाम भी कुछ और होगा। परंतु हर संघ परिवार के नैरेटिव या डिस्कोर्स में जीत शब्द का इस्तेमाल होता है। But in this victory there is an underlying sense of the Babri Masjid continuing to exist. क्योंकि अगर जीत हुई है और मुसलमानों पर, तो किस कारण हुई है? And where is the proof of this triumph over the Muslims?
लेकिन उसकी अनुपस्थिति में ही बाबरी मस्जिद पूर्ण रूप से मौजूद है। यह बात आपको अजीब लग सकती है, परंतु यही सत्य है। अब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की ही बातों को याद कीजिए। अयोध्या में ram mandir की भूमि पूजन के बाद अगस्त 2020 में उन्होंने पब्लिक भाषण दिया, तब भी बाबरी मस्जिद का इम्प्लिसिट मेंशन उन्होंने किया ही। ram mandir के लिए कई कई सदियों तक कई कई पीढ़ियों ने अखंड, निरंतर, एक निष्ठ प्रयास यानी कि सिंगल माइंडेड परस्यूट किया है। आज का ये दिन उसी तप, त्याग और संकल्प का प्रतीक है। मोदी के ये शब्द थे। आगे बोले थे, ram mandir के लिए चले आंदोलन में अर्पण भी था, तर्पण भी था, संघर्ष भी था, संकल्प भी था, जिनके त्याग, बलिदान और संघर्ष से आज ये स्वप्न पूरा हो गया है। त्याग, बलिदान, संघर्ष, अखंड, निरंतर, एक निष्ठ, इन जैसे शब्दों पर गौर फरमाइए। अगर ये जीत की भाषा नहीं है तो क्या है? हमको सुप्रीम कोर्ट के जजेस के फैसले से मतभेद जरूर है, परंतु हम ये नहीं नकार सकते कि मंदिर निर्माण एक जुडिशियल वर्डिक्ट के बाद ही हो रहा है। लेकिन बाबरी मस्जिद का 1949 में डेसिक्रेशन और ना ही 1992 में डेमोलिशन किसी लीगल प्रोसेस से हुआ था। Rather it happened after the laws of the land were violated and its custodians were mute spectators to the process. इसमें कोई दो राय नहीं है, अगर दिसंबर 1949 में जब बीच रात रामलला की मूर्ति मस्जिद के गुंबदों के नीचे चोरी छिपे रखी गई थी, तो रिस्पॉन्सिबिलिटी बहुत हद तक वीडी सावरकर की थी, even though he was not physically involved. This was because that it was part of a Hindu Mahasabha design. उसी तरह बाबरी मस्जिद के डेमोलिशन की जिम्मेदारी बीजेपी के उस वक्त के तमाम टॉप लीडर्स की भी थी। No case was made for criminal violation of the mosque in 1949 by Hindu Mahasabha activists. A case, however, was filed against several Sangh Parivar leaders for participating and conspiring to demolish the Babri Masjid in December 1992. लेकिन आखिरकार सितंबर 2020 में सीबीआई के एक विशेष अदालत ने सभी 32 आरोपियों को बरी कर दिया। इसमें पूर्व डेप्यूटी प्रधानमंत्री एल के आडवाणी, पूर्व केंद्रीय मंत्री मुरली मनोहर जोशी और उमा भारती और उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री कल्याण सिंह भी शामिल थे। सुप्रीम कोर्ट ने अपने 9 नवंबर 2019 के फैसले में बाबरी मस्जिद के डेमोलिशन को unlawful destruction of place of worship of the Muslims कहा था। जस्टिस मनमोहन सिंह लिबरहान कमीशन और भी कैटेगोरिकल थे। उन्होंने कहा था, I found it was a civil conspiracy. I still believe in it. From all the evidence produced before me, it was clear that the Babri Masjid demolition was a meticulously planned operation. I remember Uma Bharti categorically took responsibility for it. It was not an unseen force that demolished the mosque, human beings did it. मैंने अपने लेटेस्ट किताब The Demolition and the Verdict, Ayodhya and the Project to Reconfigure India, उसमें मैंने लिखा है, A reading of the judgment makes it evident that Justice S.K. Yadav relied on exhibits that were handiwork of partisan institutions like the local intelligence unit, which almost without fail acts as the state government's handmaiden. अपने रिटायरमेंट के सात महीने बाद, सिर्फ सात महीने बाद, जस्टिस यादव, जिन्होंने सब एक्यूज्ड को बरी कर दिया था, उनको सरकार ने उत्तर प्रदेश के डेप्यूटी लोक आयुक्त अपॉइंट किया। बाबरी मस्जिद राम जन्मभूमि विवाद से जुड़े वे दूसरे जज थे जिन्हें पोस्ट रिटायरमेंट किसी पद या ऑनर से बेस्टो किया गया। उनसे पहले चीफ जस्टिस गोगोई थे, उन्हें राज्यसभा में नॉमिनेट किया गया था, वो भी पैंडेमिक के बीच में। क्या जजमेंट और इन अपॉइंटमेंट्स के बीच क्विड प्रो क्वो अरेंजमेंट था? आप ही सोचिए, मैं नहीं सोचूँगा इसके लिए। बाबरी मस्जिद की जिंदगी में कई फेजेस थे। सबसे पहले एक लिविंग मस्जिद के तौर पे दिसंबर 1949 तक, उसके बाद एक बंद प्लेस ऑफ वर्शिप जिससे मुसलमान बेदखल हो चुके थे, और फाइनली एक खाली मैदान के तौर पर जिस पर कभी एक सोलहवीं शताब्दी का एक इमारत खड़ी रहती थी।
दिसंबर 2023 के बाद वक्त ये भी आएगा जब इस विवादित क्षेत्र की टोपोग्राफी पूरी तरह से बदल जाएगी और एक विशाल मंदिर उस लगभग थाउजेंड स्क्वायर फीट मस्जिद की जगह ले चुकी होगी। Why is it necessary to remember the 6th of December 1992? सीधे शब्दों में कहें तो भारतीयों के विभिन्न सेक्शंस के अलग-अलग मत होंगे कि कैसे याद रखना चाहिए। मेरे हिसाब से babri masjid demolition का एनिवर्सरी हमारे नेशनल कलेक्टिव का पॉलिटिकल, कॉन्स्टिट्यूशनल और जुडिशियल प्रोसेस और इम्पार्शियलिटी का फेलियर का प्रतीक है। मेरे लिए यह दिन डीप इंट्रोस्पेक्शन का पर्व है। How an anniversary celebrating the life of one of the tallest Indians has been reduced to recalling a day when the state failed for the people of India. Namaskar.